हेलो दोस्तों, आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग स्वस्थ होंगे, पर दुनिया स्वस्थ नहीं है अभी, क्योंकि Ukrain और Russia के बीच लगातार जंग जारी है और Russia का अटैक जारी है, Ukrain का रेजिस्टेंस जारी है। बहुत लोगों की मौत हो रही है, बहुत सोल्जर्स की मौत हो रही है, बहुत घर टूट रहे हैं। पर दोस्तों आज का वीडियो थोड़ा अलग है। आज का वीडियो है NATO के ऊपर। मेरे से बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि भाई NATO क्या होता है, आखिरकार ये NATO होता क्या है, NATO कैसे काम करती है, NATO का ऑब्जेक्टिव क्या है और Ukrain की जंग में NATO आ क्यों नहीं रही। तो मैं NATO के बारे में आपको सब कुछ बताऊंगा आज के वीडियो में कि NATO क्यों फॉर्म हुई थी, NATO का ऑब्जेक्टिव क्या है, NATO में कौन से देश आते हैं, NATO की फंडिंग कौन करता है और NATO के नियम क्या है। ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। ये वीडियो एंड तक देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए दुनियादारी की हर एक चीज़, हर एक इंसिडेंट के बारे में जानने के लिए। तो दोस्तों जब वर्ल्ड वॉर टू ख़त्म हुआ तब दुनिया को लगने लगा भाई ऐसा युद्ध दुनिया में फिर कभी नहीं होना चाहिए। जितना डिस्ट्रॉय हुआ, जितना भी सब कुछ ख़त्म हो गया, सब बर्बाद हो गया, ये बर्बादी दुनिया में फिर से ना हो। इसीलिए फोर्थ अप्रैल 1949 को जो नॉर्थ अटलांटिक ओशन के आसपास के देश है, यानी कि यूएसए, कनाडा और जितने भी यूरोपियन कंट्रीज़ है, वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ है, उन लोगों ने मिलके एक ट्रीटी साइन किया जिसको कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन बोला जाता है। इस ट्रीटी में नॉर्थ अटलांटिक ओशन के आसपास जितने भी देश है उन सब ने ट्रीटी में साइन किया कि हम सब अब मिलिट्री अलायंस है, यानी कि हम सब अब एलाइज है, हम सब अब दोस्त है और एक दूसरे का साथ देंगे। इसमें एक आर्टिकल बहुत फेमस है, आर्टिकल 5, जिसमें कहा जाता है जो जो NATO के मेंबर्स है, NATO का हिस्सा है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा है, उसमें से किसी एक देश के ऊपर भी अगर अटैक होता है तो यानी पूरे NATO पे वो अटैक माना जाएगा और पूरा NATO मिलके लड़ेगा उस दूसरे देश के खिलाफ जिसने NATO कंट्री के मेंबर पे अटैक किया है। मान लीजिए फ्रांस NATO का हिस्सा है, कल को अगर पाकिस्तान फ्रांस पे हमला करता है तो वो पूरे NATO पे अटैक माना जाएगा, यानी कि America, Canada, England, Germany, Portugal, Spain, Italy, इन सब के ऊपर अटैक माना जाएगा वो पाकिस्तान का, और सब मिलके पाकिस्तान पे हमला करेंगे। बेसिकली NATO का पर्पस ही मिलिट्री अलायंस है। दोस्तों कई तरीके के अलायंस होते हैं, इकोनॉमिक अलायंस होता है, स्ट्रैटेजिक अलायंस होता है, यानी कि इस अलायंस के तहत, NATO के तहत इकोनॉमी का हिस्सा नहीं आता है, ओनली मिलिट्रिकल हिस्सा आता है। यानी कि अगर कोई अटैक होता है, टेररिस्ट अटैक होता है, किसी आ, किसी और देश के आर्मी का अटैक होता है, तभी ये सब इकट्ठा होके लड़ेंगे। इकोनॉमी वगैरह से इनको अभी कोई मतलब नहीं है। NATO में उनके जो इकोनॉमी वगैरह है उसके लिए अलग पैक्ट्स, अलग ट्रीटी बने हुए हैं। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया कि NATO इसीलिए बना था क्योंकि एक और वर्ल्ड वॉर ना हो। पर दोस्तों वर्ल्ड वॉर टू के बाद 1949 के बाद दुनिया में दो सुपर पावर बन गए थे, यूएसए एंड यूएसएसआर, जिसका हिस्सा Ukrain, Russia ये सब देश था। तो जो यूएसए था और जो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज थे उनको सबसे ज़्यादा खतरा कम्युनिस्ट देशों से था, जैसे कि Russia और उसके दोस्तों से था। क्योंकि दोस्तों कम्युनिस्ट और कैपिटलिस्ट में उस समय बहुत ही ज़्यादा मतभेद था, जंग की स्थिति थी। तो अब और एक युद्ध ना हो और यूएसएसआर से जितनी वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज हैं उनको बचाया जा सके, इसलिए यूएसए लीडर बना और सबको अपने साथ मिला के NATO का गठन किया। और एक यूएसएसआर को एक मैसेज था कि अगर आप इनमें से किसी भी एक देश पे हमला करोगे तो हम सब मिलके आप पे हमला करेंगे। अब दोस्तों यूएसएसआर ने देखा कि इन्होंने तो NATO ब-, NATO बना लिया है, एक ट्रीटी बना लिया है, हम भी, हमें भी कुछ करना चाहिए अपने दोस्तों के साथ मिलके। तो यूएसएसआर के भी जो मित्र देश थे, हंगरी वगैरह, मैसेडोनिया वगैरह, इन सब के साथ मिलके यूएसएसआर ने भी एक अलायंस बनाया जिसका नाम दिया वॉर्सो पैक्ट। उनके भी सेम नियम थे, अगर वॉर्सो पैक्ट के किसी भी देश के ऊपर हमला किया गया किसी भी देश द्वारा तो पूरा वॉर्सो पैक्ट मिलके लड़ेगा। अब दोस्तों सीधी टक्कर थी NATO वर्सेस वॉर्सो पैक्ट के बीच। NATO ने उसके बाद एक और शर्त रखी कि अगर वॉर्सो पैक्ट का कोई भी देश NATO के किसी देश पे हमला करता है तो हम न्यूक्लियर हमला कर देंगे। इससे बात और बढ़ती गई, पर दोनों ही, अ, जो अलायंस थे उनमें कभी भी सीधी जंग नहीं हुई। कोल्ड वॉर चलता रहा यूएसए और यूएसएसआर के बीच, पर दोनों ही, अ, वॉर्सो पैक्ट और NATO आपस में कभी भी नहीं भिड़ी। 1991 में, अ, यूएसएसआर टूट गया और यूएसएसआर के साथ वॉर्सो पैक्ट भी टूट गया। पर दोस्तों NATO अभी तक कायम है और NATO अपने आप को एक्सपैंड कर रहा है। Russia के लिए NATO अभी भी दुश्मन है। Russia NATO को अभी भी दुश्मन के रूप में ही देखता है, क्योंकि लंबे समय तक दुश्मनी चली हुई आई है, तो अभी भी Russia को NATO से खतरा लगता है। और खतरा लगे भी क्यों ना, क्योंकि, अ, जो NATO है वो लगातार अपने आप को एक्सपैंड करता हुआ जा रहा है। स्टार्टिंग में 8-9 मेंबर के बाद अभी 30 मेंबर NATO में ज्वाइन कर चुके हैं और, अ, कम से कम 7 से 8 मेंबर ऐसे हैं जो कि कभी वॉर्सो पैक्ट का हिस्सा हुआ करते थे, वो अब NATO का हिस्सा बन गए हैं। धीरे-धीरे करके NATO रशियन बॉर्डर के पास आ रहा है, जिसकी वजह से ही ये कन्फ्लिक्ट हो रहा है अब, क्योंकि अगर Ukrain वगैरह भी, अ, NATO का हिस्सा हो गए तो Russia के बिल्कुल बॉर्डर पे आ जाएगा NATO और Russia को ये मंजूर नहीं होगा।
Russia अपनी सिक्योरिटी के लिए ये जंग लड़ रहा है ताकि Ukrain NATO का हिस्सा ना बने। ये बहुत लंबी जंग है। 1949 से NATO और यूएसएसआर, Russia ये लड़ते आए हैं और अभी भी इसी चीज़ के ऊपर जंग जारी है। NATO में इस समय 30 देश है। 2016, 2020, हर 2-3 साल में NATO के मेंबर्स बढ़ते जा रहे हैं और जो पहले Russia के समर्थक थे वो NATO में मिलते जा रहे हैं। Russia लगातार NATO को वार्निंग दिया जा रहा है कि आप हमारे बॉर्डर के करीब मत आइए। 1997 से पहले जो NATO के मेंबर्स थे खाली उन्हीं को NATO के मेंबर्स मानिए, बाकियों को आप अलग कर दीजिए NATO से, ये Russia की शर्त रहती है। तो आखिरकार NATO को फंडिंग कौन करता है? तो NATO में 70 से 75% डालता है अमेरिका। 70 से 75% पैसा जो है NATO को अमेरिका देता है। वैसे तो ये नियम बना हुआ है कि हर एक NATO का सदस्य अपने जीडीपी का 2% पैसा NATO को देगा, पर दोस्तों लगभग कम से कम 20 से 25 देश ऐसे हैं जो अपने 2% पैसा नहीं देते हैं NATO को। सिर्फ 5 से 6 देश ही ऐसे हैं जो अपना पूरा हिस्सा यानी पूरा 2% हिस्सा NATO को देते हैं और अमेरिका 3.7 से 5% पैसा जो है वो NATO में देता है अपने जीडीपी का। 2016 में डोनाल्ड ट्रंप ने यही शर्त रखी थी कि अगर बाकी देशों ने अपने जो तय जीडीपी का परसेंटेज है वो नहीं दिया NATO में तो अमेरिका NATO छोड़ देगा। तो टाइम टाइम में NATO में भी एक कश्मकश, एक लड़ाई चलती रहती है, एक पॉलिटिक्स चलती रहती है। दरअसल अगर ओवरऑल देखा जाए तो ये जितने भी NATO देश है वो अमेरिका के एक अम्ब्रेला के नीचे चल रहे हैं। दरअसल अमेरिका ने उनको वादा किया था, सबको वादा किया था कि आप अपने इकोनॉमी पे ध्यान दीजिए, जितने भी, क्योंकि वर्ल्ड वॉर के बाद पूरे यूरोप की इकोनॉमी तहस नहस हो गई थी, बर्बाद हो गई थी। तो अमेरिका ने कहा कि मिलिट्री पावर तो हम है ही, आपको मिलिट्री का हम लोग सहूलियत देंगे, आपको रक्षा करेंगे, आपको प्रोटेक्ट करेंगे, आप लोग मिलिट्री पे ज़्यादा फोकस मत कीजिए, आप लोग अपनी इकोनॉमी ग्रोथ कीजिए, आप लोग पैसे पे फोकस कीजिए, मिलिट्री हम संभाल लेंगे। और बात भी सही थी, क्योंकि अगर आपके साथ अमेरिका है, अगर अमेरिका आपका एलाई है, आपको वादा करता है प्रोटेक्ट करने का, तो कोई और देश आपके ऊपर अटैक करने का सोचेगा भी नहीं। तो इसलिए जो यूरोप के जितने भी ये देश थे जो NATO का हिस्सा है, उन सब ने अपनी इकोनॉमी पे फोकस किया, मिलिट्री पे ज़्यादा फोकस नहीं किया, मिलिट्री की जिम्मेदारी पूरी अमेरिका ने संभाल ली। तो अभी भी ऐसा होता है, कहीं जंग होती है तो सबसे ज़्यादा आर्मी अमेरिका ही भेजता है, बाकी जो NATO देश है वो थोड़े थोड़े आर्मी अपने भेज देते हैं, क्योंकि उनके पास है भी नहीं बहुत ज़्यादा आर्मी, क्योंकि अमेरिका ही अपनी ज़्यादातर आर्मी भेज देता है वहाँ पे। दरअसल दोस्तों NATO बनने के बाद सिर्फ एक ही बार ऐसा हुआ है कि पूरी NATO एक्टिव हुई थी, वो था 9/11 का जो यूएसए पे अटैक हुआ था ट्विन टावर्स पे जो अटैक हुआ था उसके बाद ही पूरी की पूरी NATO एक्टिव हुई थी, वरना ऐसा कोई सिचुएशन आया नहीं है कि पूरे NATO को एक्टिव होना पड़े। और NATO का एक और नियम है कि अगर आपके देश में कोई सिविल वॉर होता है या फिर कू होता है तो NATO उसमें इंटरफेयर नहीं करेगी। मान लीजिए फ्रांस है, अब फ्रांस के अंदर सिविल वॉर हो रहा है, फ्रांस के अंदर दो गुट आपस में लड़ रहे हैं, एक दूसरे को मार रहे हैं, तो NATO उसमें इंटरफेयर नहीं करेगी। या फिर फ्रांस के मिलिट्री और प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर में कोई झगड़ा है, मिलिट्री ने कू कर लिया, मिलिट्री ने कब्जा कर लिया फ्रांस के ऊपर, उनके प्रेसिडेंट को मार दिया, प्राइम मिनिस्टर को मार दिया, तो भी NATO उसमें इंटरफेयर नहीं करेगी। NATO आपके इंटरनल मैटर पे, किसी देश के इंटरनल मैटर पे इंटरफेयर नहीं करती है, सिर्फ एक्सटर्नल अफेयर्स पे, एक्सटर्नली अगर कोई अटैक करता है NATO मेंबर पे, तभी NATO एक्टिव होती है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ NATO क्या है, कैसे काम करती है, ये आपको समझ में आ गया होगा। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। जय हिंद।